नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है, जो राजस्थान विद्युत विभाग हेल्पर द्वितीय का जो एग्जाम है वो पूरा हो चुका है और अब दोस्तों आप सबको इंतजार है आंसर की और Result और Cut off का। तो दोस्तों कई लोग ऐसे विचार करें दोस्तों कि जो हमारी Cut off है सर वो कितने नंबर तक जाएगी। कई दोस्तों के कमेंट देखे दोस्तों उन्हीं के आधार पर सारी आंसर की Result और Cut off के बारे में दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं कि आपका जो आंसर की है वो कब तक आने वाली है और Result कब तक आ जाएगा, साथ में जो Cut off मार्क्स है सर कितने नंबर तक आ रहे हैं। तो आप दोस्तों सेफ हो, मतलब जो दोस्तों आपको मैं नंबर बताने वाला हूँ, Cut off मार्क्स बताने वाला हूँ, उन आप ही के द्वारा बताए गए नंबरों के आधार पर दोस्तों ये Cut off बताने जा रहा हूँ। तो आप दोस्तों जैसे कि आप सबको पता है जो पेपर का लेवल था दोस्तों वो बहुत ही ईजी था, लेकिन कुछ क्वेश्चन अच्छे थे दोस्तों जो मॉडरेट थे। जैसे कि दोस्तों साइंस और इंग्लिश की हम बात करें तो दोस्तों उनका लेवल थोड़ा ठीक था, क्योंकि राजस्थान गवर्नमेंट में जितने भी दोस्तों एग्जाम होते हैं उनमें इंग्लिश है वो नहीं पूछी जाती, तो वो ज़्यादा ज़्यादातर कैंडिडेट का सबसे वीक पॉइंट दोस्तों इंग्लिश ही था और उसी के कारण जो Cut off है दोस्तों वो नीचे जाने वाली। साथ में दोस्तों जो साइंस के क्वेश्चन आए थे वो आपको पता है दोस्तों ज़्यादातर आविष्कारों के क्वेश्चन पूछे गए थे, तो सारे आविष्कार दोस्तों याद करना संभव नहीं है, तो ये भी एक Cut off नीचे जाने का एक कारण है। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर दे और साथ में बेल आइकन भी दबा दे, ताकि दोस्तों आपको आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। क्योंकि दोस्तों जैसे ही विद्युत विभाग के कोई आंसर की और Cut off या Result से संबंधित कोई भी इंफॉर्मेशन होगी तो दोस्तों मैं आपके सामने जल्दी लेके आने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों Cut off जो एक्सपेंडेड Cut off है वो स्टार्ट करें उससे पहले आपको एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन है वो बता दूं। जो दोस्तों आपकी आंसर की है वो जनवरी लास्ट तक आने वाली और Result आपका फरवरी फर्स्ट तक आ जाएगा। जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है जो JVVNL Helper टेक्निकल का जो एग्जाम हुआ था उसकी भी आंसर की उसी टाइम I थी, मतलब दोस्तों बहुत ही जल्दी आंसर की आएगी और जैसे ही आंसर की आने के बाद में आपका Result भी बहुत ही जल्दी आ जाएगा। तो दोस्तों चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं अब आपको बता दूं कि कैटेगरी वाइज इसकी Cut off है वो कितने नंबर तक जाने वाली। दोस्तों इतने नंबर तक अगर आपके आ रहे हैं तो दोस्तों आप सेफ हो, मतलब दोस्तों आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका सिलेक्शन है वो विद्युत विभाग में आराम से हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों जो लोग अस्सी नब्बे नंबर बता रहे दोस्तों जैसे भी आंसर की आएगी उन सबको नंबर पूछ लेना, उतने नंबर नहीं बनने वाले। क्योंकि दोस्तों जो इंग्लिश और साइंस के क्वेश्चन थे वो मॉडरेट थे, तो पंद्रह के नंबर तो दोस्तों कट के मतलब काट के चलो आप। और साथ में जो पिचासी क्वेश्चन है दोस्तों उसमें भी सारे क्वेश्चन सही नहीं होने वाले, तो दोस्तों उन्हीं के आधार पर तो आपको Cut off बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों आप यहां देख सकते हैं।
तो दोस्तों हम सबसे पहले बात करते हैं जनरल कैटेगरी की। दोस्तों अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, दोस्तों मैं जो आपको Cut off बता रहा हूँ ये हाईएस्ट Cut off दोस्तों इससे ऊपर नहीं जाने वाली, इससे नीचे रह सकती है, लेकिन आपके कमेंटों के आधार पर दोस्तों बहुत से लोग हैं वो नंबर अपने बहुत ही ज़्यादा बता रहे हैं दोस्तों, उन्हीं के आधार पर दोस्तों मैं Cut off बनाने जा रहा हूँ। फिर भी दोस्तों मैं जितने नंबर आपको बता रहा हूँ उससे ऊपर नहीं जाने वाली है Cut off, चाहे देख लेना दोस्तों जैसे ही आपकी Cut off आए तो आप देख सकते हैं इतनी, इससे ज़्यादा आपकी Cut off हंड्रेड परसेंट नहीं जाने वाली है। तो दोस्तों जनरल में हम बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी से दोस्तों बिलोंग करते हो और आपके seventy five, seventy five plus number है, मतलब दोस्तों 75 प्लस नंबर है तो दोस्तों आपका सिलेक्शन हो जाएगा आराम से, मतलब 75 से ये वेरी कर सकती है दोस्तों 77 तक, मतलब इससे ऊपर नहीं जाने वाली दोस्तों ये आपकी जो Cut off है। जनरल की बात करता हूं दोस्तों तो जनरल की पचहत्तर या सतहत्तर तक हाईएस्ट जा सकती है, इससे ऊपर नहीं जाने वाली। अब दोस्तों हम बात करते हैं ओबीसी की। अगर दोस्तों आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो अगर आप ओबीसी से हो और आपके नंबर दोस्तों सत्तर, सत्तर से पचहत्तर के लगभग बन रहे हैं तो दोस्तों आप सेफ मान सकते हो अपने आप को, आपको Cut off में शामिल कर लिया जाएगा। क्योंकि दोस्तों जो नंबर बन रहे हैं दोस्तों वो सारे के दोस्तों के नंबर नहीं बन रहे, क्योंकि सबके 80 प्लस या 80 के अबाउ नहीं बन रहे। बहुत ही कम कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके 80 प्लस बन रहे, ज़्यादातर दोस्तों ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके नंबर 65 से 70 के लगभग नंबर बन रहे हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं एससी की। अगर दोस्तों आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हो और अगर आपके नंबर 65 प्लस, दोस्तों आप देख सकते हैं आपकी जो नंबर है वो 65 प्लस नंबर है, तो दोस्तों आप अपने आप को सेफ मान सकते हो। ये दोस्तों नंबर 2 या 3 नंबर वेरी कर सकती है, 68 तक जा सकती है, लेकिन इससे ऊपर नहीं जाने वाली, ये हाईएस्ट है 68। अब दोस्तों हम बात करते हैं एसटी की। अगर दोस्तों एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपके नंबर दोस्तों अगर 60 प्लस नंबर बन रहे हैं तो दोस्तों आपके पूरे चांसेज है सेलेक्ट जो सिलेक्शन होने का हेल्पर द्वितीय में। तो दोस्तों ये थी मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। दोस्तों साथ में महिला का ले जो फीमेल है उसकी भी मैं Cut off बता देता हूँ, आप इसमें माइनस दो कर सकते हो, ठीक है, कैटेगरी वाइज माइनस दो आप कर सकते हो फीमेल के लिए। तो दोस्तों ये थी मेरे द्वारा दी गई एक छोटी सी जानकारी। दोस्तों आशा करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर दे और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दे ताकि दोस्तों आपको आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे, क्योंकि दोस्तों हम आरआरबी ग्रुप डी से संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन आपको अपडेट कराते रहते हैं।